हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Kapoor websofttutorials dot com से। इस Tutorial में दोस्तों मैं आपको लाइन ब्रेकर्स और pre tags के बारे में बताऊंगा। दोस्तों पहले मैं आपको बताता हूं कि लाइन ब्रेकर्स क्यों यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि मैं एक पैराग्राफ लिख रहा हूं पी tags के अंदर, this is line one. दोस्तों मैं इसको कॉपी कर लेता हूं। दोस्तों जब मैं इसको ब्राउज़र में खोलूँगा तो आप देखेंगे कि ये सब एक लाइन में ही शो हो रहा है। तो आप हैरान हो जाएंगे कि मैं मैंने तो इसको अलग अलग लाइन में लिखा है, लेकिन ये एक ही लाइन में क्यों शो कर रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि html इसको एज ए सिंगल लाइन ही ट्रीट करेगा। तो इसके लिए अगर मैं इसको नेक्स्ट लाइन में लिखना चाहता हूँ तो मैं इसको br tag use करूँगा इसके लिए। ऐसे मैं यहाँ पे भी br tag use करूँगा। अब मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो आप देखेंगे लाइन वन अलग, लाइन टू और लाइन थ्री अलग अलग लाइन में चले गए हैं। दोस्तों ऐसे ही मैं br tag को br tag की मदद से एक ही लाइन को डिवाइड कर सकता हूँ अलग अलग लाइंस में। जैसे कि देख सकते हैं, अगर आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये सेम ही रहेगा। और दोस्तों इसी तरह से अगर मैं काफ़ी सारी स्पेसेस डाल दूंगा किसी टेक्स्ट के बीच में और मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, लेकिन ये एक ही स्पेस शो करेगा। तो दोस्तों अगर हम इसमें एक से ज़्यादा स्पेस डालना चाहते हैं तो हम यूज़ करेंगे M percent N B S P semi colon, और जितनी स्पेसेस आप डालना चाहते हैं आप उतनी बार इसको लिख सकते हैं। तो जब आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकेंगे कि आपने पाँच छः स्पेसेस डाली हैं तो उतनी ही ऐड हो गई हैं। तो दोस्तों आप कहेंगे कि ये तो काफ़ी एक तो कॉम्प्लिकेटेड बना रहा है मेरे कोड को और काफ़ी टाइम ले रहा है, तो मैं कोई ऐसा टैग यूज़ करूँ जिससे कि ये मेरी लाइन ब्रेकर की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए और मेरी स्पेसेस की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। मतलब कि जैसा मैंने कंटेंट डॉक्यूमेंट में html document में लिखा है वैसा ही मेरे को ब्राउज़र में शो हो। तो उस केस में दोस्तों मैं इसको पहले सारा हटा देता हूँ, हम pre tags यूज़ करेंगे। इसका है पी आर ई और इसको इसी तरह से हम क्लोज करेंगे pre tags. तो मैं लिखता हूँ this is line one, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। दोस्तों जब मैं इसको ब्राउज़र में खोलूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये सेम वैसे ही शो कर रहा है जैसा कि हमने लिखा था। तो इसी तरह से अगर मैं इसमें काफ़ी सारी स्पेसेस डाल देता हूँ तो br tag इसको वैसे ही शो करेगा जैसे कि हमने इसमें लिखा है। तो इस Tutorial में इतना ही दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस Tutorial को देखने के लिए धन्यवाद। अगले Tutorial में मिलते हैं।